हे गाइस चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएँ ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को।
सो गाइस इस कोरोना काल के चलते तकरीबन तकरीबन सभी लोगों को आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे लोगों की आर्थिक दिक्कतों को देखते हुए बैंक उनको दे रही है इमरजेंसी loan. यानी अगर आपके घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई है, शादी के लिए आपको पैसे की जरूरत है, अपने बंद कारोबार को स्टार्ट करना चाहते हैं, स्कूल फीस कॉलेज फीस देना चाहते हैं, देना चाहते हैं किसी का उधार, लेना चाहते हैं loan घर बैठे अपने मोबाइल फोन से, तो ये वीडियो की बिल्कुल मत करना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए यहाँ पर एक ऐसा ट्रस्टेड बैंक लेकर आया जहाँ पर अगर आप loan के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको इंस्टेंटली approval भी मिलेगा और इंस्टेंटली आपको loan भी मिलेगा। बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स देकर आपको यहाँ पर loan मिलने वाला, यानी केवल Aadhaar card, PAN card, bank statement देनी होगी आपको यहाँ पर loan लेने के लिए, और आपको यहाँ पर इंस्टेंटली loan मिल जाएगा आपके बैंक अकाउंट में, जिससे आप अपनी पर्सनल जरूरत को पूरा कर सकते हैं। loan लेने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कौन सा वो बैंक है जहां पर आप ले सकते हैं इमरजेंसी loan. चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस अगर आप लेना चाहते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से loan, तो मैं आपको आज बताऊंगा कि आप कैसे एक्सिस बैंक से loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक्सिस बैंक का नाम सुनते ही आपको समझ आ गया होगा कि भाई हाँ वाकई ट्रस्टेड बैंक है। अगर आपके घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी है, शादी के लिए पैसे की जरूरत है, या फिर आप अपनी किसी पर्सनल ज़रूरत को पूरा करने के लिए लेना चाहते हैं loan, तो आप एक्सिस बैंक से loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ पर इंस्टेंटली ऑफर ही मिलता है, आपको यहाँ पर loan भी मिलेगा। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट होंगे इंस्टेंटली आपको approval मिलेगा, उसके बाद loan भी आपको मिलेगा। ठीक है, तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने वेबसाइट ओपन कर रखी है। इंटरफेस कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। आप जो है डायरेक्टली गूगल पर जाकर axis bank loan apply जब आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर एक्सिस बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी और इंटरफेस कुछ इस तरह का दिखाई देने वाला जब आप इसको ओपन करने वाले हैं। ठीक है, तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे ऊपर जो है एक्सिस बैंक की वेबसाइट में है personal loan EMI calculator. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टैब होता है ये। बहुत ऐसे मेरे भाई जो कमेंट्स करते हैं मेरे पास भी, बैंक के पास भी, फाइनेंस कंपनी के पास भी, कि भाई हम लेना चाहते हैं दो लाख का loan, पचास हज़ार का loan, हमारी ईएमआई कितनी होगी हमें बता दीजिए। तो यहाँ पर क्या किया बैंकों ने, फाइनेंस कंपनियों ने अपनी वेबसाइट के अंदर ईएमआई कैलकुलेटर डाल दिया कि भाई आप जो है पहले चेक कर लीजिए आपकी ईएमआई कितनी होगी, कितना loan लेने पर, उसके बाद आप loan apply कीजिएगा। तो अगर आप भी सोच रही हैं भाई दो लाख का loan लेना चाहते हैं, हमारी ईएमआई कितनी होगी हमें नहीं पता, तो आप यहाँ पर जो है अपनी ईएमआई कैलकुलेट करने के बाद loan apply कीजिएगा। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल की तरह बता रखा भाई अगर आप पचास हज़ार रुपये का loan लेते हैं बारह महीने के लिए बारह परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर, तो आपकी ईएमआई होगी चवालीस सौ बयालीस रुपये। ठीक है, इसी तरीके से आप इस loan अमाउंट को घटा बढ़ा सकते हैं, टेनर घटा बढ़ा सकते हैं और इंटरेस्ट भी घटा बढ़ा सकते हैं। जब आपको पता चल जाएगा आपकी ईएमआई कितनी होगी, इसके बाद आप loan apply कर सकते हैं। गेट ए कॉल बैक पर अगर आप क्लिक करेंगे, आप onlineloan apply नहीं करना चाहते, आपको नहीं पता कैसे onlineloan apply करते हैं, तो गेट ए कॉल बैक पर आज जब क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास एक्सिस बैंक के एम्प्लॉय कॉल करेंगे और आपको बताएंगे कैसे आपने loan के लिए अप्लाई करना है। फिर आपको नियरेस्ट ब्रांच जाना है या फिर इनके एम्प्लॉय आपके पास आएंगे डॉक्यूमेंट्स ले जाने के लिए। उसके बाद आप loan अप्लाई कर सकते हैं ऑफलाइन, ठीक है। लेकिन अगर आप online loan के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहीं पर loan अप्लाई कर सकते हैं इस वेबसाइट पर, जिसके लिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। वीडियो स्किप मत करना। पहले आपको बताऊंगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, डॉक्यूमेंट्स क्या देने, लास्ट बताऊंगा आपको loan किस तरीके से अप्लाई करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर बोले personal loan आप किस चीज़ के ले सकते हैं। आप सभी को पता भाई personal loan आप अपनी पर्सनल जरूरत को पूरा करने के लिए ले सकते हैं। जैसे आप होम रेनोवेशन करना हो, शादी के लिए पैसे की जरूरत हो, बाहर जाना चाहते हैं, ठीक है, या फिर किसी का उधार देना चाहते हैं, अपने कारोबार को स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आप personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक्सिस बैंक से आप मिनिमम पचास हज़ार मैक्सिमम पंद्रह लाख रुपए तक के loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक बार अगर आपको अप्रूव मिल जाता है, अप्रूव मिलने के बाद आपकी loan अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर इमीडिएटली ट्रांसफर कर दी जाती है, ठीक है। मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन होने वाले हैं आपके, यानी कम डॉक्यूमेंट्स आपको loan मिलेगा। सबसे कम loan जो आपको मिलेगा वो मिलेगा पचास हज़ार रुपये का, यानी पचास हज़ार से आपका loan स्टार्ट हो जाएगा। कम से कम पचास हज़ार रुपये का loan आपको ही मिलेगा। यहाँ पर आपका अगर पहले से कोई loan चल रहा है उसको ट्रांसफर भी कर सकते हैं, यानी बैलेंस ट्रांसफर भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप एक्सिस बैंक से loan के लिए अप्लाई करते हैं, बेनिफिट्स आपको यहाँ पर क्या मिलेंगे? तो गाइस यहाँ पर ये बोले कि भाई आपकी उम्र कम से कम इक्कीस साल होनी चाहिए, आपके पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, आईडी कार्ड होने चाहिए, तो आप loan लेने के लिए यहाँ पर एलिजिबल होते हैं। बारह महीने से लेकर साठ महीने तक के लिए एक्सिस बैंक आपको loan दे देता है। ईएमआई कैलकुलेटर का टैब दे रखा है, ईएमआई कैलकुलेटर पे आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर और भी डिटेल आप अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं। किस तरीके से आप यहाँ पर loan अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप इन्होंने यहाँ पर बता रखा है कि भाई आप जो है आठ स्टेप में loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर एलिजिबिलिटी, यानी loan लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्या होने वाली है आपकी, तो आपने चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक करना होगा। तो गाइज यहाँ पर ये बोलिए कि भाई आप loan अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉय है या फिर सैलरीड डॉक्टर है तो आप loan ले सकते हैं। यहाँ पर बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स से आपको यहाँ पर loan मिलेगा। इक्कीस साल की कम से कम आपकी उम्र होनी चाहिए, साठ साल की मैक्सिमम उम्र आपकी होनी चाहिए, मिनिमम मंथली इनकम कम से कम पंद्रह हज़ार महीना आपकी होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर केवल सैलरीड को loan मिलेगा, अगर आप self employed होंगे तो आपको शायद यहाँ पर loan ना मिले। डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर क्या देने हैं, तो यहाँ पर ये बोले कि भाई एक तो आपको यहाँ पर एप्लीकेशन जो आपको फिल करके देनी है, ड्यूली फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, उसको फिल करके देना होगा सही तरीके से। केवाईसी डॉक्यूमेंट्स देने होंगे जिसके अंदर आपको आधार कार्ड, pan card, ठीक है, बैंक स्टेटमेंट वगैरह, आईटीआर वगैरह देनी पड़ सकती है। उसके बाद नीचे loan एग्रीमेंट साइन करना होगा, ईसीएस फॉर्म को साइन करके देना होगा ताकि आपकी इंस्टॉलमेंट आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिकली कटती चल जाए। यह है एलिजिबिलिटी और डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर जो देने हैं। इंटरेस्ट रेट यहाँ पर बता रखा है, इंटरेस्ट रेट भी आप देख सकते हैं। एक्सिस बैंक में अगर आप loan अप्लाई करते हैं, इंटरेस्ट रेट आपका यहाँ पर क्या स्टार्ट होने वाला है, तो गाइस आप देख सकते हैं personal loan का जो इंटरेस्ट रेट है वो आपका एम सी एल आर एक या एक साल का हो जाएगा आपका सात पॉइंट पैंतालीस परसेंट, ठीक है। इसके अलावा और भी यहाँ पर बता रखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। मैं अगर इसको एक एक करके बताऊंगा वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगी। अब बात करते हैं आपने loan किस तरीके से अप्लाई करना है। देखिए गाइस, अप्लाई नाउ का टैब आपको जहां पर भी दिखाई दे रहा है, आपने वहां पर क्लिक करना, या फिर बार बार नीचे नोटिफिकेशन आ रहा है कि भाई दस पॉइंट उनचास परसेंट से आपका loan स्टार्ट हो रहा है तो आप loan अप्लाई कर लीजिए, ऑफर आ रहा है तो नीचे आपने अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना होगा, जहां पर भी आपको अप्लाई नाउ का टैब दिखाई दे।
उसके बाद पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर उन्होंने फीचर्स एंड बेनिफिट्स बता रखे हैं, loan का इंटरेस्ट क्या लगने वाला बता रखा है। तो यहाँ पर बोल रहे कि इंटरेस्ट रेट आपका दस पॉइंट उनचास परसेंट से स्टार्ट हो जाएगा, चौबीस पचास हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह लाख रुपए तक के loan के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बारह से साठ महीने तक के लिए आपको यहाँ पर loan मिल सकता है। loan अप्लाई करने के लिए आपको नीचे एक फॉर्म दिखाई दे रहा है, इसको फिल करना है, आगे के स्टेप आपको कंप्लीट करनी है। अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर है तो आपको यहाँ पर यस करना है, अगर नहीं है तो आपने इसको नो रहने देना है। नीचे मोबाइल नंबर डालना है, स्टेट डालनी है, एम्प्लॉयमेंट टाइप आपको यहाँ पर चूज़ करना है, self employed या फिर सैलरी जो भी है। नीचे आपको यहाँ पर जो सैलरी रेंज बता देनी है कितनी सैलरी है आपकी। उसके बाद आपका आपका कंप्लीट नाम जो आपकी pan card के अंदर वो डालना है, ईमेल आईडी, सिटी डालनी है। नीचे कैप्चर कोड डालना है, टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, सबमिट कर देना है। उसके बाद आपको इंस्टेंटली ऑफर मिलेगा। अगर आपको ऑफर मिलता है आगे के स्टेप आपको कंप्लीट करने हैं, जिसके अंदर आपको personal detail, employment detail, documents वगैरह अपलोड करनी है, अपनी loan एप्लीकेशन सबमिट कर देनी है। उसके बाद आपकी वेरिफिकेशन होगी, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाते हैं, आपका loan अप्रूव हो जाता है, उसके बाद आपको फिजिकली डॉक्यूमेंट देने पड़ सकते हैं एक बार एक्सिस बैंक में जाकर, ठीक है, या फिर आपके पास खुद लेने के लिए आएंगे वो। और भाई उसके बाद आपको loan मिल जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। इसमें तकरीबन दो से चार दिन लगते हैं, ठीक है, loan लेने तक। तो आप अगर लेना चाहते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से loan axis bank से अप्लाई कर सकते हैं। आपको किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं है, आप खुद कर सकते हैं घर बैठे, ठीक है। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो साथ। मैं तो अप्लाई करके नहीं दिखाऊँ क्योंकि loan मुझे नहीं चाहिए, loan तो आपको लेना, मेरे अकाउंट इन्फॉर्मेशन देने का, भाई आप यहाँ से भी loan अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो साथ। इतना ही वीडियो के लिए बहुत बहुत थैंक यू सो मच.